सभी स्टूडेंट्स और अभिभावक को नमस्कार। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं केंद्रीय विद्यालय के Balvatika admission को लेकर। केंद्रीय विद्यालय ने नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें कि 2023-24 सेशन में एडमिशन का ऑनलाइन प्रोसेस अभी स्टार्ट कर दिया गया है। उसमें सारी इंपॉर्टेंट डेट्स और क्या-क्या उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या-क्या क्या-क्या फैसिलिटी मिलने वाली है, उन सभी के बारे में हम बात करने वाले हैं Balvatika की कक्षाओं के लिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि Balvatika की जो कक्षाएं हैं वो 450 केंद्रीय विद्यालय में, मतलब 450 केंद्रीय विद्यालय में Balvatika की कक्षाएं स्टार्ट कर रहा है केंद्रीय विद्यालय ने। बहुत ही बड़ी एक खबर है kendriya vidyalaya_sangathan की तरफ से, तो उसको हम बात कर लेते हैं। अभी जो नोटिफिकेशन आया है वो आया है 5 जुलाई 2023 को। जी हाँ, 5 जुलाई 2023 को नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है एडमिशन के लिए Balvatika के। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है वो 6 जुलाई 2023 से स्टार्ट हो रहा है 9 बजे से, जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। Last date of online registration Balvatika के लिए जो रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है वो 18 जुलाई 2023 है। आपको इसके रजिस्ट्रेशन को लेके और आपको सभी केंद्रीय विद्यालय की लिस्ट भी आपको चैनल पे वीडियो मिल जाएगी, जहां से आप चेक कर सकते हैं कि आपके आसपास कौन से केंद्रीय विद्यालय में Balvatika की कक्षाएं स्टार्ट हुई हैं, वो भी पता लग जाएगा। अभी इसके बाद जो इसकी जो डिक्लेरेशन ऑफ जो रिजल्ट रहेगा वो 20/7/2023 को, मतलब इसकी जो ड्रॉ निकाला जाएगा जिसमें बच्चों के एडमिशन के नाम अनाउंस हो जाएंगे, पता लग जाएगा किसका एडमिशन हो रहा है। उसके बाद जो भी एलिजिबल जो बच्चे रहेंगे, कैंडिडेट्स रहेंगे, उनको 21/7/2023 से 28/7/2023, मतलब 21 जुलाई से 28 जुलाई के बीच में जिस भी केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन हुआ है वहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होंगे और अपना एडमिशन कंफर्म करवाना होगा। और ये Balvatika 3 की जो कक्षा है वो स्टार्ट हो जाएगी 29/7/2023 से। ठीक है, 29/7/2023 से इसकी कक्षाएं शुरू हो जाएंगी। अभी मैं आपको एक दो चीज़ और इंपॉर्टेंट है वो बता देता हूँ। अभी Balvatika 3 के लिए ही ओनली एक स्टार्ट हो रहा है, उसके लिए एक सेशन, मतलब एक सेक्शन Balvatika 3 का जो भी 450 केंद्रीय विद्यालय की जो लिस्ट है उनमें स्टार्ट कर रहे हैं। और Balvatika 3 के लिए जो एडमिशन की एज है वो 5 प्लस होनी चाहिए और 6 से कंप्लीट नहीं होनी चाहिए, मतलब 5 से ऊपर होनी चाहिए और 6 कंप्लीट नहीं होनी चाहिए। ठीक है, और उसके लिए जो अभी आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें देखिए, आप जो स्क्रीन पे आपको दिख रही हैं, आपको जहाँ पे लगे तो आप वहाँ पे पॉज करके भी देख सकते हैं, अदरवाइज मैं इंपॉर्टेंट चीज़ों को सभी को कवर करके चलता हूँ। अभी यहाँ पे रिजर्वेशन के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जो सिंगल गर्ल चाइल्ड का जो कोटा है वो इसके ऊपर एलिजिबल नहीं रहेगा। जो आरटीई के थ्रू जो एडमिशन होते हैं, राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009, उसके थ्रू एडमिशन होते हैं, वो सारे के सारे जो भी कोटा है, रिजर्वेशन है, वो रहेगा एज it is, जो कि केंद्रीय विद्यालय की कक्षा 1 में और इनमें रहता है तो ठीक है। और जो इसका एडमिशन है वो रजिस्ट्रेशन है वो ऑनलाइन ही होगा, आपको उसका वीडियो भी चैनल पे मिल जाएगा कैसे कहाँ से आपको ऑनलाइन करना है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे आपको एक और चीज़ है, स्कूल टाइमिंग एंड फीस। जो, जो स्कूल का जो ड्यूरेशन रहेगा 3 घंटे के लिए स्कूल लगेगा एक दिन में Balvatika के लिए।
और फाइव डे और एक वीक में फाइव डेज। इसके बाद जो वैकेशंस और ब्रेक हैं वो एज पर जो केंद्रीय विद्यालय की गाइडलाइन है उसी के अकॉर्डिंग होगी। यूनिफॉर्म अभी तक कोई डिसाइड नहीं है बालवाटिका क्लासी के लिए। फीस स्ट्रक्चर जो क्लास वन के लिए है एज पर उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे बालवाटिका की भी फीस होगी, और जो जो एग्जेम्प्टेड है उसी हिसाब से, मतलब जो फीस स्ट्रक्चर जो फॉलो हो रही है ऑलरेडी वही फॉलो होगी। ठीक है, कैरिकुलम एनसीईआरटी का ही रहेगा। इसके बाद भी आपको कोई क्वेरी रहती तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।